Welcome to Mazid science. आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mazid science में। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्रेस the bell icon. Video अच्छे लगे तो लाइक एंड कमेंट जरूर करिएगा।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हरियाणा करंट अफेयर 2019 पार्ट नंबर 14। बाकी 13 पॉइंट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इन सभी पार्टों को देखने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। Most important question all exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शैली कुश्ती संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? हमारे पास फोर ऑप्शन है, राजेश तंवर, मोहित सरदाना, नफे सिंह राठी या अशोक कुमार। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी नफे सिंह राठी, यानी नफे सिंह राठी को भारतीय शैली कुश्ती संघ का अध्यक्ष बनाया गया है, जो कि हरियाणा के बहादुरगढ़ के पूर्व विधायक भी रह चुके हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में हरियाणा के कितने पहलवानों ने पदक जीता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, दो ने, तीन ने, पाँच ने या आठ ने। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी दो ने। कजाकिस्तान के नूर सुल्तान में आयोजित ग्रीको रोमन स्टाइल मुकाबले में हरियाणा के दो पहलवानों ने पदक जीता है। पहला है नितेश ने बानवे किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक जीता है और दूसरा रवि ने साठ किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अट्ठाईसवें आम मेले का आयोजन कब से कब तक किया गया? हमारे पास फोर ऑप्शन है, एक से दो जुलाई, तीन से चार जुलाई, छः से सात जुलाई या नौ से दस जुलाई। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी छः से सात जुलाई। पंचकुला के पिंजौर के यादविंद्रा बाग में छः से सात जुलाई 2019 को अट्ठाईसवें आम मेले का आयोजन किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणवी खिलाड़ी पूजा सिहाग ने मंगोलिया में आयोजित एशियन कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, गोल्ड पदक, सिल्वर पदक, ब्रॉन्ज पदक या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी सिल्वर पदक। मंगोलिया में आयोजित अंडर 23 एशियन कुश्ती में प्रतियोगिता में हिसार जिले के सिसाया गांव की रहने वाली पूजा ने सिल्वर पदक जीता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिसेज हरियाणा 2019 का खिताब किसने जीता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, कीर्ति मखीजा ने, सुमन रानी ने, स्नेहा वर्मा ने या लतिका शर्मा ने।
दोस्तों, इसका option number C Sneha Verma ने 2019 मिसेज हरियाणा का खिताब जीता है, जो कि झज्जर के गांव गिजादौड़ की रहने वाली है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस पर मुख्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, करनाल में, यमुनानगर में, पानीपत में या रेवाड़ी में। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यमुनानगर में अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस का कार्यक्रम किया गया है। यह कार्यक्रम 6 जुलाई 2019 को किया गया था। यमुनानगर के तेजसली स्टेडियम में इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इसमें मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया है। वैसे तो हरियाणा में हर साल सहकारिता दिवस का आयोजन किया जाता है, परंतु इस बार इसे अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस का आयोजन किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूजेन मोबिलिटी समिति 2019 का आयोजन हरियाणा के किस शहर में किया गया है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, गन्नौर में, मानेसर में, करनाल में या पंचकुला में। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी मानेसर में न्यूजन मोबिलिटी समिति 2019 का आयोजन किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ऑटोमेटिक प्रौद्योगिकी केंद्र यानी ICAT का आयोजन 27 से 29 नवंबर 2019 को किया जाएगा। इस शिखर सम्मेलन का उद्देश्य स्मार्ट एवं हरित भविष्य के लिए उन्नत ऑटोमेटिक तकनीक का विकास करना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय द्वारा जारी NIRF की रिपोर्ट में किस विश्वविद्यालय ने हरियाणा का अच्छा प्रदर्शन किया है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, Haryana agriculture university, Maharishi Dayanand university, Luhas university या कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी। दोस्तों, इसका option number A Haryana agriculture university जो कि हिसार में स्थित है। NIRF की रिपोर्ट में हरियाणा की अच्छी रैंक हासिल की है। NIRF की फुल फॉर्म है national institution ranking framework. HAU को वर्ष 2018 के लिए हरियाणा किसान रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले का नाम पचपन हजार से अधिक महिलाओं के मैराथन में भाग लेने पर वर्ल्ड रिकॉर्ड ऑफ बुक में दर्ज किया गया है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, करनाल, सिरसा, पलवल या पानीपत।
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी पानीपत। हरियाणा के पानीपत में 8 मार्च 2019 को आयोजित अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर पचपन हजार से अधिक महिलाओं ने पिंक मैराथन में भाग लिया है। इतनी बड़ी संख्या में महिलाओं द्वारा इस आयोजन में भाग लेने के कारण इसे वर्ल्ड रिकॉर्ड ऑफ बुक में दर्ज किया गया है। इससे पहले जापान में हुई मैराथन में बारह हजार महिलाओं ने भाग लिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के शीर्ष टेन मेडिकल कॉलेज में लिस्ट में रोहतक पीजीआई को कौन सा स्थान मिला है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, दसवां, अट्ठाईसवां, अड़तालीसवां या साठवां। दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी साठवां स्थान मिला है। रोहतक में स्थित Pandit Bhagwat Dayal Sharma post graduate institute of medical science पच्चीसवें स्थान से साठवें स्थान पर खिसक गया है, जबकि सोनीपत जिले के खानपुर स्थित बीपीएस मेडिकल कॉलेज को इस लिस्ट में अट्ठावनवीं रैंक मिली है, जबकि पहले नंबर पर आईआईएससी यानी इंडियन इंस्टीट्यूशन ऑफ साइंस रहा है। दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।